कार्गे जी इसको तोड़ा उल्टा ताज इसको घुबादे ने रहा इनको घुबादी जी खार्गे जी कमल हसन जी वेनु गोपाई जी शक्ति सिंग गोहिल जी अनिल जी कि स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सीनियर नेता हमारे प्यारे कार्य करता भाईयों और बेहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप साब का यहां बहुत बहुत स्वागत नमस्कार आपने इतना समर्थन इस यात्रा को दिया इतनी मलत की इतनी शक्ति आपने हमें दी इसके लिए मैं सबसे धन्यवाद करना चाहता हूँ दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ इस यात्रा का लक्ष भारत को जोडने का है जब हमने ये शुरू किया कन्या कुमारी में यात्रा शुरू की तो मैं सोच रहा था कि नफरत को मिटाने की ज़रूरत है और मेरे दिमाग में था कि इस देश में सब जगे नफरत फैली हुई है मगर जब मैंने चलना शुरू किया तो सच्चाई बिलकुल अलग थी मैंने मीडिया के बारे में कहा शुरू आट में कहा कि हमारे दोस्त हैं दोस्त हैं मगर हमारी बात टीवे पर कभी नहीं दिखाते हैं और वो तो तब भी ठीक है वो ठीक है हमारी बात नहीं उठाएं तो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है मगर ये एक और काम करते हैं इनकी गलती नहीं है देखें ये जो इहां कड़े इंसे गुस्ता मत हुई है इनकी गलती नहीं है देखें मुशकुरा रहे हैं ये जानते हैं लगान लगी हुई है पीछे से लगान लगी हुई है मगर इनके जो चैनल है ये भी नफरत फैलाने का काम करते हैं 24 घंटा 24 घंटा हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम ये सचाई नहीं है भाईयों भाईयों मैं चला हूँ कन्या कुमारी से यहां तक यह सचाई नहीं है यह मीडिया में चलाया जाता है फेलाया जाता है यह देश एक है इन सडकों पे लाकों लोगों से मिला हूँ सारे के सारे एक दूसरे से महबबत करते हैं प्यार करते हैं गले लगते हैं तो सवाल उठता है क्योंकि ये नहीं कर रहे हैं इनके पीछे जो शक्ति है इनके पीछे जो शक्ति है वो कर रही है तो सवाल उठता है ये क्यों हो रहा है जब सच्चा ही ये है कि देश का आम नागरिक चाहि हिंदु हो मुस्लिम हो, सीख हो, हिसाई हो किसी भी जात का हो वो एक दूसरे से प्यार करता है मुपबत करता है एक दूसरे की इज़त करता है नब प्रश्टिशद लोग इस देश के एक दूसरे से प्यार करते है, मुपबत करते है इज़त करते है देखिए मेरे सामने ये देखिए घूम के देखिए ये जैन मंदिर है गुर्दवारा है मंदिर है मस्जिद है ये हिंदुस्तान ये सचाई है हिंदुस्तान की और ये नई बात नहीं है, ये हजारों साल से इस देश की सचारी है प्यार से ये देश मिलकर एक साथ रहा है तो सवाल उठता है, ये जो मीडिया के लोग हैं, ये नहीं जो इनके पीछे हैं ये नफरत क्यूं पहलाना चाहते हैं आपने कभी पूछे अपने आपसे, कि मीडिया 24 घंटा कभी महबत की बात नहीं करेंगे, कभी आपने देखी हैं कभी टीवी पर देखा कि देखो एक हिंदुस्तानी, दूसरे हिंदुस्तानी से गले लग गया, कभी देखा कभी नहीं दिखेगा सही बात है न सही बात कभी नहीं दिखेगा इसका कारण है भाई और बेहनो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आप में से किसी का कभी जेब काटा गया है आपका जेब काटा गया आपका जेब काटा गया तो जब जेब काटा जाता है आपका काटा गया ना तो जब कोई आपका जेब काटा है तो वो क्या करता है सबसे पहले उसे क्या करना पड़ता है नहीं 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 ब्लेड तो बाद में आता है मगद पहले क्या करता है पहले वो आपके ध्यान को इधर करता है आपके ध्यान को लेकर उधर ले जाता है भाई और बेनो ये जो करा जा रहा है आपके ध्यान को हटाने के लिए किया जा रहा है और ये 24 गंटा करते हैं और फिर आपकी जेब काटी जाती है बढ़िया बढ़िया क्योंकि सच्चा ही है 24 गटा हिंदू-मुस्लिम, हिंदू-मुस्लिम, हिंदू-मुस्लिम और पिर जो भी आपका पैसा है किसानों का, मज़़ूरों का आपके एरपॉर्ट, आपके पॉर्ट, आपकी सड़कें सिदा किसके जेब में? इनके मालिक के जेब में इनको कौन चलते हैं? नाम बताओ देखो सब जानते हैं पूरा हिंदूस्तान जानता है, भाईयों और बहनों ये नरेंद्र मोदी जी की सरकार नहीं है, ये अम्बानी अदानी की सरकार है ये सच्चाई है और ये पूरा पूरा लक्ष इनका आपके ध्यान को इधर से उधर, उधर से इधर करने का है मैं 2800 किलोमेटर चला हूँ 2800 मुझे कहीं नफरत नहीं दिखी कहीं इंसा नहीं दिखी कहीं मारपीट नहीं दिखी मगर जब मैं इनका टेलिविजन कोलता हूँ 24 गंटे मुझे मारपीट, हिंसा, नफरत दिखाई देती है क्यों? क्योंकि ये आपका ध्यान इधर से उधर ले जाना चाहते है जो सच्चे मुद्धे है उस पे आपका ध्यान गलती से ना चला जाए जैसे जब कोई आपकी जेब काटता है वो चाहता है कि आपका ध्यान आपके जेब पर लती से भी ना चला जाए ये हो रहा है इस देश में तो आपका ध्यान कहा जाना चाहिए? मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आपका ध्यान जो हिंदुस्तान के युवा है उनकी ओर जाना चाहिए आप किसी भी युवा से पूछ लीजिए वो आपको बताएगा मैंने एंजिनियरिंग की मैं डॉक्टर बनने के लिए पढ़ा मैंने आई एस के लिए तियारी की मैं जज बनने की कोशिश कर रहा था पूछो क्या किया पढ़ाई की कितने साल की स्कूल कॉलिज युनिवर्सिटी सब पढ़ लिए और फिर क्या हुआ आज क्या करते हो मजदूरी करता हूँ पकोड़े बनाता हूँ बेरोजगारी क्यों आई मैं आपको बताता हूँ और जो हमारे छोटे भी अपारी है जो स्मॉल और मीडियम बिजनिस चलाते है आप अच्छी तरह सुनिए क्योंकि आप इस देश के भविश्य हो अगर इस देश को कोई रोजगार दे सकता है तो इस देश का किसान और ये जो छोटे भी अपारी है और स्मॉल और मीडियम बिजनिस से चलाते हैं ये लोग है क्यों? क्योंकि ये लाकों है ये लाकों में है और कोई सो लोगों को रोजगार देता है, कोई पाच्सो को देता है, कोई हजार को देता है कोई 25 को देता है कोई 35 को देता है और ये लोग देश को रोजगार देते हैं अब इनकी बात करते हैं ये 24 गंटे लगे रहते हैं बैंक के दर्वाजे इनके लिए बंद होते हैं हिंदुस्तान के 2-3 अरब पतियों को 1 लाग करोड 2 लाग करोड तीन लाग करोण ऐसे दिया जाता है ये बैंक के सामने जाते हैं इनको धकेल के निकाल दिया जाता है राइट अब क्या ठीक है बैंक का पैसा नहीं दिये तब भी मानली बात तब भी मानली बात मगर फिर क्या किया फिर प्रधान पंत्री ने लोट बंदी की और प्रधान मंत्री ने गलत GST लागू की भाईयों और बैनों ये पॉलिसी नहीं है ये हत्यार है छोटे वियापारियों को स्मॉल और मीडियम बिजनस वालों को और किसानों को मारने के हत्यार है ये और जब इन्होंने ये काम किया तो देश के जो युवा हैं उनको रोजगार नहीं मिल सकता सवाल नहीं उठता क्योंकि जो रोजगार देने वाले हैं उनकी रीड़ी आपने तोड़ दी किसके लिए तोड़ी किसके लिए तोड़ी इनके जो मालिक हैं उनके लिए तोड़ी गेम को समझो अब देखिए अब आगे चलते हैं युवाउ की बात की स्मॉलर मीडियम बिस्निस वालों की बात की दुकंदारों की बात की अब सडकों पे hebster पे मुझे हजारों किसान मिले है एक सेकड में पहचान लेता हूं जैसे ही हाथ मिलाता हूं समझा जाता है यह मजदूर है या यह किसान है हाथ से पता लग जाता है छिले हुए हाथ होते हैं अच्छा एक और सबाल है जो मैं सोच रहा हूँ प्रेस वाले ने मुझे पूछा क्या आपको ठंड़ी लगती और मैंने सोचा ये मुझे से पूछ रहे हैं ये हिंदुस्तान के किसान से की नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के मज़ूर से क्यों नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के गरीब बच्चों से क्यों नहीं पूछते फिर कहते देखो अठाइस सो किलोमेटर चल लिए कोई बड़ी बात नहीं है पूरा हिंदुस्तान चलता है जिन्दगी भर चलता है किसान चलता है, मज़ूर चलता है फैक्टरी में जो काम करते हैं वो चलते है तो हमने ये कोई बड़ा काम नहीं किया भाईयों और बैने ये पुरा हिंदुस्तान करता है, रोज करता है हम 2800 किलोमेटर चलते हैं किसान शाहिद जिंदगी में 10,000, 15,000, 20,000 चल लेता है तो मैं चाहता हूँ कि ध्यान सही जगे जाए अब बीजेपी ने धर्म की बात उठाईए हिंदु धर्म की बात करते हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ हिंदु धर्म में कहा लिखा है कि गरीबों को कमजोर लोगों को कुछलना चाहिए कहा लिखा है कहा लिखा है कि कमजोर लोगों को मारना चाहिए कहा लिखा है मुझे बताओ मैंने तो कही नहीं पढ़ा मैंने गीता पढ़ी है उपनिशत पढ़े है कही नहीं पढ़ा मैंने आपने पढ़ा गई गले लगाने की बात होती है अच्छा ठीक है देखिए अब ये लोग देश में डर फैला रहे हैं नफ़त नहीं दिखी बगड़ डर दिखा किसके दिल में डर किसान के दिल में युवाओ के दिल में छोटे दुकांदारों के दिल में स्मॉल और मीरियम बिजनस जो चलाते उनके दिल में माता हूँ बेहनों के दिल में मुझसे कहते है राउली ब्जेपी की सरकार में हम तो सडक पर शाहम को सडक पर नहीं निकल सकते तो डर पेला दिया है सई? सई? अच्छा आपने शिव जी की फोटो देखी है उसमें उनका हाथ ऐसे देखा आपने इसको क्या कहते हैं इसको क्या कहते हैं इसको अभे मुद्रा कहते हैं इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है डरो मत तो शिव जी कहते हैं डरो मत हिंदू धर्म कहता है डरो मत और ये लोग 24 घंटा इस देश में डर फैलाने की कोशिश करते हैं अच्छा एक और मज़े की बात बताता हूं आपको मैं सोच रहा था आपने यह यात्रा देखी होगी इसमें आपको हिंसा दिखी किसी ने किसे को मारा किसे ने गाली दी नए आपने इसमें नफरत देखी बिल्कुल नए इसमें किसी ने ये पूचा भई या तुम्हारा धर्म क्या है किसी ने का भई तुम हिंदू हो मुसल्मान हो सिक हो हिसाई हो क्या हो नहीं किसी ने ये पूचा तुम्स्त्री हो या पुरुष हो किसी ने ये पूचा तुम्हारी क्या जात है बिल्कुल नहीं कि कपड़े भी नहीं प पता नहीं आपने देखा या नहीं इसमें कुट्टे भी आए इसमें कुट्टे भी आए इसमें कुट्टे आए और आपने अगर आप टीवी देख रहे होते हैं आपने की देखे होगी कुट्टे को किसी ने नहीं मारा किसी ने नहीं मारा इसमें गाई भी आई, बहस भी आई सूर भी आई मैंने देखा वो तो सब जानवर आए सब लोग आए और यहाँ पे कोई नफरत नहीं थी जैसा हमारा हिंदुस्तान है वैसे यह यात्रा है कोई नफरत नहीं, कोई हिंसा नहीं कोई गलत सवाल नहीं कभी कभी कोई गिर जाता जैसे हमारे हर्यारा के PCC गिरे धडाम से गिरे, केरला के सब नेदा गिर गए एक सेकंड में लोग उनको उठा लेते थे, एक सेकंड में टाइम नहीं लगता था ये है हिंदुस्तान नहीं देखिए, मैं आपको इस बात बताता हूँ सच्चाई समझनी होगी सच्चाई ये है कि जैसे इन पर लगाम लगी हुई है वैसे इंदुस्तान के प्रधान मंत्री पे भी लगाम लगी हुई है उनकी गर्दी नहीं है वो समाल नहीं पा रहे है कंच्रोल नहीं कर पा रहे है उनकों कंच्रोल कर दिया है नहीं मैं सच बोल रहा हूँ क्यूंकि आप देखिए एerdvoorत भी उनके पोर्ट भी उनके एग्रिकलचर के स्टोरीज डिपो भी उनके और क्या उनका हाँ लाल किला भी उनका लाल किला भी उनका सारे के सारे पब्लिक सेक्टर की कंपनियां उनकी और क्या उनका रेलवेज उनकी अभी भाईयों बहनों ताज महल भी चला जाएगा तो सब कुछ उनका तो ये देश की सच्चाई है आईवे भी उनके सेलफोन भी उनके मगर सच्चाई हमारी आप देखिए मैं आपको बताता हूँ आपको बताता हूँ अपनी कहाने बताता हूँ जब मैं राज लेती में आया 2004 में आया हमारी सरकार थी चुनाव जीते थे और ये प्रेस वाले 24 गंटा मेरी प्रशंसा करते थे 24 गंटा 24 गंटा राहूल गांदी, राहूल गांदी, राहूल गांदी फिर मैंने क्या किया मैं चला गया भटा परसॉल नहीं सुनो आपको समझना है ये है क्या मैं भटा परसॉल गया और मैंने किसानों का जो जमीन का मामला है उसको छेड़ दिया और बाई और बेहनों जैसे ही मैंने किसानों का जमीन का मावला छेड़ा वैसे ये मेरे पीछे पढ़ गए उसके बाद जमीन अधिकरन बिल बट्टा परसौल के बाद जमीन अधिकरन बिल लाया कॉंग्रेस की सरकार लाई उसके बाद तो पूरा फूल टाइम 24 घंटा मेरे पीछे पढ़ गए प्रधान मंत्री जी ने बीजेपी ने मैं आपको सच्चाई के बारे में बताना चाह रहा हूँ प्रधान मंत्री ने बीजेपी ने हजारों करोड रुपए लगा दिये मेरी शवी को खराब करने में हजारों करोड रुपए और आपने देखा होगा मैंने एक सब्न नहीं बोला बिल्कुल चुप बिल्कुल चुप मैंने एक सब नहीं बोला यह गल्ट बोल रहे हैं यह ठीक नहीं है ना मैं बिल्कुल चुप चुप क्योंकि मैंने कहा चलो देखता हूं कितना दम है और लगाया पूरी की पूरी मीडिया लग गई वाट्सैप पे लगाया फेस्बुक पे लगाया सब जगे 24 घंटा राहूल गांदी के बारे में कुछ नहीं बोला मैंने पूरे देश में फेला दिया और फिर एक महिने मैंने आपको सचाई दिखा दी और पूरा पूरा खतम देखो सचाई कैसे काम करती है सचाई को छुपाया नहीं जा सकता है कही न कहीं से सचाई बहार आ जाती है और यह यात्रा हिंदुस्तान को जोडने की है क्यों क्योंकि इस नफरत से इस गर से हमारे प्यारे देश को नुक्सान हो रहा है यह सचाई है और इसलिए हमने यह यात्रा कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक शुरू की है और यह जो हमारा तिरंगा है इसको हम स्रीनगर में जाके वहाँ पे लेराएंगे और आप में से हजारों लोग हमारे साथ चलोगे हजारों लोग चलोगे तो भाई और बहनों देखिए सच्चा मुकाबला दुन्या में सच्चा मुकाबला चाइना और हिंदुस्तान के बीच में है ठीक है चाइना ने 2000 स्क्वेर किलोमेटर हमारी जमीन ले ली है प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि हमारे बॉर्डर के अंदर कोई नहीं आया तो भाईया प्रधान मंत्री जी अगर कोई नहीं आया तो हमारी सेना उनकी सेना के साथ 21 बार क्यों बात कर रही है और हमारे जो सेना के लोग हैं हमारे डिफेंस पॉर्सेस के लोग हैं वो क्यों कह रहे हैं कि चाइना ने हमारी जमीन ले ली है मगर देखिए competition आर्थिक है मुकाबला आर्थिक है यह आपके जो सेल फोन है यह आपके जो शोट है जूते है इसके पीछे आप देखिए प्रस वालों के जो कैमरा है इसके पीछे देखिए उसके पीछे आपको लिखा देखेगा man in China हमें shirt के पीछे सेल फोन के पीछे जूतों के नीचे made in India लिखना है और और एक ऐसा दिन आना चाहिए जब शैंगाई में कोई युवा नई जूते खरीदे उसके नीचे देखे made in new Delhi इंडिया ये हिंदुस्तान चाहिए इसी से हमारे युवा को रोजगार मिलेगा तो ये ये करना ही पड़ेगा चोइस नहीं है और ये हम करके दिखा देंगे ये देश कर सकता है करके दिखा सकता है आप आप सबने इतना प्यार दिया आपने इतना प्यार दिया मैंने भाशन में राजिस्तान में कहा था आपके नफरत के बाजार में हम महबत की दुकान खोलेंगे आपने लाखों दुकाने खोल दी है आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्का जैहिद